हेलो Dosto Aaj ke es video में हम लोग सीखेंगे कि अनुपात का मान को कैसे निकाला जाता है। तो देख सकते हैं पर पहला प्रश्न है, a anupat b बराबर चार अनुपात पाँच है, बी अनुपात सी बराबर छः अनुपात सात है, तो a anupat b anupat c का man nikale. देखिए इसको निकालना बिल्कुल आसान है। देखिए हम लोग सबसे पहले लिखेंगे a anupat b anupat c को। अब देखिए यहाँ पर मान दिया हुआ है, a anupat b का मान चार अनुपात पाँच है, यानी देखिए यह जो शुरू वाला मान होगा यह होगा ए का मान, और यह देखिए बाद वाला जो मान होगा वह होगा बी का मान। तो देखिए हम लोग ए के जगह पर यहाँ पर लिखेंगे चार को, और देखिए बी के जगह पर यहाँ पर लिखेंगे पाँच को। देखिए इसी तरह से यहाँ पर देखिए बी का मान है छः और देखिए सी का मान होगा सात। तो देखिए हम लोग बी का मान को इसके नीचे लिखेंगे, यानी छः को लिखेंगे यहाँ पर। अब देखिए यहाँ पर अनुपात का चिन्ह को लगा करके यहाँ पर देखिए सी का मान को भी लिखेंगे। अब देखिए यहाँ पर दो जगह पर खाली है, तो देखिए खाली जगह पर हम लोग बगल वाले संख्या को लिखेंगे। यहाँ पर देखिए पाँच है तो यहाँ पर पाँच को लिखेंगे। यहाँ पर देखिए छः है तो यहाँ पर लिखेंगे छः को। अब देखिए सामने सामने जो भी संख्या है इसका हम लोग आपस में गुना को करेंगे। पाँच से गुना सात में करें यह होगा पैंतीस, पाँच से गुना छः में करें यह होगा तीस, चार से गुना छः में करें यह हो जाएगा चौबीस। यानी देखिए a anupat b anupat c का मान कितना आया, वह आ गया चौबीस अनुपात तीस अनुपात पैंतीस। यह देखिए हो गया इसका मान। तो चलिए अब हम लोग दूसरा प्रश्न को हल करते हैं। यहाँ पर देखिए दूसरा प्रश्न है, a anupat b बराबर तीन अनुपात पाँच है, a anupat c बराबर चार अनुपात सात है। तो आपको देखिए यहाँ पर बताना है कि a anupat b anupat c का मान कितना होगा। देखिए इसको निकालने के लिए आपको थोड़ा सा समझना होगा।
देखिए यहाँ पर दिया हुआ है a अनुपात बी का मान और यहाँ पर देखिए दिया हुआ है a अनुपात c का मान, यानी देखिए दोनों जगह पर ए का मान दिया हुआ है। तो देखिए हम लोग यहाँ पर a अनुपात b अनुपात c नहीं लिखेंगे। देखिए जिसका मान दोनों जगह पर होता है उसको लिखा जाता है बीच में। तो देखिए हम लोग सबसे पहले लिखेंगे बी को, इसके बाद देखिए बीच में लिखेंगे ए को और अंत में लिखेंगे सी को। यहाँ पर देखिए ए का जो मान होगा वह होगा तीन और बी का मान होगा पाँच। तो देखिए बी का मान को सबसे पहले लिखेंगे, यहाँ पर हो जाएगा पाँच। इसके बाद देखिए ए का मान है तीन, यहाँ पर देखिए ए का मान होगा चार और देखिए सी का मान होगा सात। तो देखिए ए के मान को इसके नीचे लिखेंगे और देखिए सी का जो मान है इसको लिखेंगे यहाँ पर। देखिए यहाँ पर दो जगह खाली है तो यहाँ पर हम लोग संख्या को भरेंगे। यहाँ पर देखिए तीन है तो यहाँ पर हो जाएगा तीन, यहाँ पर देखिए चार है तो यहाँ पर भी हो जाएगा चार। अब देखिए इसको हल करने के लिए हम लोग सामने सामने संख्या का गुना को करेंगे। तीन से गुना सात में करें या होगा इक्कीस, तीन से गुना चार में करें या हो जाएगा बारह, पाँच से गुना चार में करें या हो जाएगा बीस। देखिए यह जो आया है यह a अनुपात b अनुपात c का मान नहीं है। देखिए इसका मान को निकालने के लिए यहाँ पर लिखेंगे a अनुपात b अनुपात c को। देखिए यहाँ पर ए का मान जो है वह है बारह और देखिए बी का मान है बीस और देखिए यहाँ पर सी का मान है इक्कीस। देखिए यह हो जाएगा a अनुपात b अनुपात c का मान। तो आप लोग अच्छे तरह से समझ गए होंगे कि जो अनुपात का इस तरह का प्रश्न होता है इसे हल कैसे किया जाता है।